हेलो एवरिवन आज मैं बात करने वाली हूँ अलोई विरा जैल के कितने सारे फायदे हमारी स्किन पर होते हैं सर्दी के मोसम में तो ये बहतरिन काम करता है वैसे ही गर्मी के मोसम में भी काम करता है आज मैं अलोई विरा जैल को कैसे लगाना है और हमें इसके क्या-क्या बे सकती हैं हमारी स्किन को डेपली हाइड्रेट करता है मोस्ट्राइजिंग के गुन इसके अंदर होती है और सेकिंड जो बात है स्किन पे इरिटेशन है उसको भी ये रिडिूस करता है अगर आपको डारेक्ट अलोईविरा जैल लगाने से कोई भी खुजली होती है जलन होती ह तो आप इसमें कुछ और इंग्रीडियंट्स जैसे की वाइटमिन E का कैप्सूल मिक्स करके लगा सकती है आप हनी मिक्स करके लगा सकती है आप इसके अंदर नारियल का तेल मिक्स करके लगा सकती है अलोईविरा जैल के अंदर एसिलीन और एंटियोक्षिड डेंट्स पा देता है को लिजन एक प्रोटेन होता है जो बढ़ती उमर के साथ घट जाता है स्किन पे और हमारे स्किन पे एजिंग लाइन्स दिखने लग जाती है और स्किन की सारी जुरियों को दूर करके हमारी स्किन को टाइट बनाता है इसलिए रात को अलोई विरा जल लगाना काफी फाइदेबंद माना जाता है और स्किन को एक्सफोलियेट अच्छे से करता है चेहरे पे मिलैनिन प्रोडेक्शन को भी कम करता है जिसे टैनिंग हो जाती है दूप में जाने से तो उसको भी ये कम कर देता है और जो भी फाइन लाइन्स हैं रिंकल्स जूरियां उन सब को अगर अलोई विरा जल आप मार्केट वाला लगाना चाहते है तो उसमें आप कुछ टर्मरिक भी मिक्स करके लगा सकते हैं जिसे आपके डार्क स्पोर्ट भी धूर हो जाएंगे पिग्मेंटेशन को भी कुछ हद तक ये रिड्यूस करता है और स्किन में एक नेचुरल चमक को बढ़ा देता है और इसको हम अगर वन वीक तक रेगुलर लगा रहे हैं तो हमारी स्किन पे इसका रिजल्ट है वो नजर आने लग जाता है लेकिन इसको हम वीक में दो या स्किन है उनके लिए ये वाइटमिन ए के साथ बहतरिन काम करता है इसको आप लगा के सो सकते हैं ऐसे ही हैल्दी टिप्स लेकर आती हूं थैंक्स